राजस्थान से विदा हुआ मानसून। दरअसल दक्षिणी पश्चिमी मानसून राजस्थान के कई भागों से मंगलवार को विदा हो गया है। हालाँकि राज्य के कुछ इलाकों में आने वाले दिनों में हल्की से भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक जोधपुर व बीकानेर संभागों के कुछ भाग व गुजरात के कच्छ के कुछ क्षेत्रों से मानसून विदा हो गया है। हालाँकि बंगाल की खाड़ी उड़ीसा तट पर एक और कम दबाव का क्षेत्र बना है, जिससे आगामी 48 घंटों में उड़ीसा और उत्तरी छत्तीसगढ़ की तरफ पश्चिमी उत्तर पश्चिमी दिशा की ओर बढ़ने की संभावना है। दक्षिणी पश्चिमी मानसून की विदाई के समय देश के कई राज्यों में बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिल रही हैं। इस बीच मौसम विभाग का अनुमान है कि उत्तर पश्चिमी भारत में एंटी साइक्लोनिक प्रवाह के कारण अगले पाँच दिनों के दौरान पश्चिमी राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और दिल्ली में कम बारिश की संभावना के साथ मौसम शुष्क रह सकता है। मौसम विभाग ने सोमवार को कहा था कि वर्षा के चार महीनों के आखिरी चरण में जोरदार बरसात के बाद मानसून के अगले दो दिनों में वापसी शुरू हो जाएगी। विभाग ने कहा था कि उत्तर पश्चिम के विभिन्न हिस्सों से मानसून की वापसी के लिए स्थितियाँ अनुकूल बन रही हैं। भारत के लिए मानसून की बरसात बेहद महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि देश की कृषि भूमि का काफी हिस्सा आज भी सिंचाई के लिए मानसून की वर्षा पर निर्भर करता है। मानसून की वापसी सामान्यतः सितंबर के मध्य से देश के पश्चिमी राज्य राजस्थान से प्रारंभ होती है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार दिल्ली एनसीआर में मंगलवार को अच्छी बारिश हुई थी और अभी भी पूरे बारह पूरे क्षेत्र में बादल छाए हुए हैं और मौसम खुशनुमा बना हुआ है। विभाग का कहना है कि अगले पाँच दिनों तक दिल्ली एनसीआर के आसमान में ऐसे ही बादल छाए रहेंगे और हल्की बारिश हो सकती है। उधर आईएमडी के वैज्ञानिकों के मुताबिक मानसून की वापसी का समय नजदीक आ गया है। देश के कुछ राज्यों से उसने वापस लौटना शुरू कर दिया है। दक्षिणी पश्चिमी राजस्थान के कुछ हिस्सों और गुजरात के कच्छ से मानसून ने पीछे हटना शुरू कर दिया है। बाकी जगह अभी मानसून सक्रिय है, लेकिन धीरे धीरे वहाँ पर यह कमजोर होना शुरू हो गया है और 30 सितंबर तक पूरी तरह मानसून वापसी कर सकता है। Bureau report, market times TV.